नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जीत, स्वागत करता हूं आप सभी का jeetstalk में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Xiaomi के गेमिंग स्मार्टफोन को लेकर। जैसा कि आप सभी जानते हैं, Xiaomi ने इसी साल अपना पहला gaming smartphone Xiaomi Black Shark जो है लॉन्च किया था। अब इसका ग्लोबली जो वर्जन है Black shark 2 के नाम से इसको ग्लोबली लॉन्च किया जाना है, जिसकी जानकारी Xiaomi की जो Black Shark की वेबसाइट है उस पर ऑफिशियली जो है दी गई है। बट इसकी लॉन्चिंग डेट अभी ये नहीं खुलासा किया गया कि कब लॉन्च किया जाएगा ग्लोबली। बट Xiaomi का Black shark 2 जो गेमिंग स्मार्टफोन होगा इसको ग्लोबली लॉन्च किया जाएगा और इसके कुछ फीचर जो है निकल कर आए हैं। चाइना की जो वेबसाइट है टीना, जिस पर इसको लिस्ट किया गया है, तो वहाँ पर इसके कुछ फीचर्स निकल कर आए हैं और साथ ही साथ मैं इसके एक्सपेक्टेड फीचर के बारे में बताऊंगा या शायद ये फीचर हो सकते हैं जो कि उस वेबसाइट के मुताबिक हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ Xiaomi के gaming smartphone Black Shark 2 के स्पेसिफिकेशन के बारे में आपको डिटेल में। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप वीडियो को एक लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि जो भी न्यू वीडियो आती हैं वो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
So hey guys, this is Jeet and welcome to all in Jeetstalk.
दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा छोटी सी कि यदि आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो नहीं किया तो जल्दी से इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो कर लीजिए। इंस्टाग्राम और ट्विटर पर आप सीधा टाइप कर सकते हैं jeetstalk और सर्च कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करके भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर मैं ज़्यादा एक्टिवेट जो है रहता हूं। तो चलिए अब बात करते हैं Xiaomi के गेमिंग स्मार्टफोन Black Shark के बारे में, जिसका ग्लोबली जो वर्जन है Black shark 2 के नाम से ग्लोबली इसको लॉन्च किया जाना है। लॉन्चिंग डेट फिक्स नहीं है, बट इसको बहुत जल्द लॉन्च किया जाएगा क्योंकि वेबसाइट पर इसका निकलकर सामने आया है। अब चलिए बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की कि Black shark 2 में कौन कौन से फीचर आपको मिलने वाले हैं। दोस्तों Black shark 2 के डिस्प्ले की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको 5.9 इंच की फुल HD plus view display जो हम देखने को मिलेगी। साथ ही साथ इसमें आपको 18:9 का जो है ऑस्पेक्ट रेशियो देखने को मिल सकता है। गेमिंग स्मार्टफोन है तो इसमें नोच का भी कंफर्म नहीं है कि इसमें नोच मिलेगा या नहीं, बट इसका कंपैरिजन जो है Razer phone 2 से है, जो कि अभी Razer phone जैसे आप सुनते हो कि Razer की जो गेमिंग स्मार्टफोन है वो काफ़ी अच्छी होती है, तो इसका कंपैरिजन उससे किया जा रहा है, उसमें नोच नहीं है तो शायद इसमें भी आपको जो है नोच देखने को नहीं मिलेगी। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं एक गेमिंग स्मार्टफोन है तो इसमें ग्राफिक्स होना ज़रूरी है, तो इस हैंडसेट में ग्राफिक्स के लिए जो यूज किया जाएगा वो Adreno 630 GPU जो है यूज किया जाएगा, क्योंकि इसका ग्राफिक्स थोड़ी अच्छा होता है, गेमिंग स्मार्टफोन है तो उसमें ग्राफिक्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, इसलिए इसमें ये 630 GPU जो है यूज किया जाएगा। डिस्प्ले और ग्राफिक्स के बाद मेन बात आती है कि इसमें प्रोसेसर क्या मिलेगा, क्योंकि गेमिंग स्मार्टफोन है तो इसमें प्रोसेसर क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 845 का चिपसेट प्रोसेसर इसमें मिलने वाला है, जो कि इस स्मार्टफोन को एक पावर देगा। गेमिंग स्मार्टफोन है तो इसमें पावरफुल जो है प्रोसेसर होना बहुत ज़रूरी है, तो स्नैपड्रैगन का 845 जो है इसमें मिल सकता है। यदि black shark 2 smartphone की बात करें तो इसमें जो है 8 GB RAM वाला वेरिएंट लॉन्च किया जाएगा। साथ ही साथ इसमें 128 GB की इंटरनल स्टोरेज होगी। अब बात करते हैं इसमें एंड्रॉयड के ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो black shark 2 में आपको एंड्रॉयड का ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा जो कि 8.1 ओरियो अपडेट के साथ आएगा, मतलब इसमें 8.1 ओरियो अपडेट मिलेगा। एंड्रॉयड का पाई वर्जन जो आया था 9.0 वो इसमें मिलेगा या नहीं अभी फ़िलहाल में इसका कोई स्पष्ट नहीं है, बट एंड्रॉयड का 8.1 ओरियो अपडेट इसमें ज़रूर मिलेगा। अब black shark 2 के कैमरे की बात करते हैं तो शुरुआत करते हैं इसके बैक पर। बैक पर इसमें दो आपको कैमरे देखने को मिल सकते हैं। पहला जो प्राइमरी कैमरा हो सकता है वो होगा 20 मेगापिक्सल का और दूसरा जो कैमरा हो सकता है वो होगा 12 मेगापिक्सल का। जैसा black shark आपने देखा था उसमें भी दो कैमरे थे, तो black shark 2 में भी आपको दो कैमरे देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, तो फ्रंट पर भी आपको 20 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा जिसमें f2.2 का जो है अपर्चर होगा। Black shark 2 में लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी का यूज किया जा सकता है, जैसा कि पोको फ़ोन लॉन्च किया गया था, पोको फ़ोन F1, उसमें लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी का यूज किया गया था। उसी टाइप से black shark 2 में भी लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी जो है यूज की जा सकती है, क्योंकि ये एक गेमिंग स्मार्टफोन है तो इसको ठंडा रखने के लिए लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी है जो है बहुत ज़रूरी है, तो ये इसमें हो सकती है। साथ ही साथ इसमें आपको टाइप सी पोर्ट देखने को मिलेगा। USB का जो टाइप सी पोर्ट होता है तो टाइप सी पोर्ट इसमें देखने को मिलेगा। 3.5 mm का जैक शायद आपको ना मिले और मिल भी सकता है, ऐसा अभी कुछ कंफर्म नहीं है, बट टाइप सी पोर्ट आपको इसमें देखने को मिलेगा। यदि वहीं पर बात करें इसमें बैटरी की, तो इसमें एक पावरफुल 4000 mAh की बैटरी दी जाएगी। गेमिंग स्मार्टफोन है तो उसमें बैटरी बैकअप बहुत ज़रूरी होता है, तो 4000 mAh की एक पावरफुल बैटरी दी जाएगी जो कि आपका फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगी। शायद इसमें वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल सकता है। ये सब फीचर इसलिए भी ज़रूरी है black shark 2 smartphone में, क्योंकि अभी जो रेजर का Razer phone 2 लॉन्च हुआ उसमें ये सारे फीचर जो हैं इसमें देखने को मिल रहे हैं। तो उसी आधार पर Razer phone 2 को टक्कर देने के लिए black shark 2 जो है ग्लोबली लॉन्च किया जाएगा, क्योंकि रेजर का जो गेमिंग स्मार्टफोन होते हैं वो काफ़ी दमदार होते हैं, लोग उसे पसंद भी करते हैं, तो इसको इसी के टक्कर में लॉन्च किया जाएगा black shark 2 को। तो दोस्तों ये कुछ फीचर थे जो black shark 2 से रिलेटेड थे, इसके कुछ स्पेसिफिकेशन थे जो निकल कर आए थे और इससे रिलेटेड जो भी अपडेट होगा वो मैं आपको ज़रूर दूंगा एक वीडियो बनाकर। और दोस्तों आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, jeetstalk आप सर्च कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है। आप वीडियो पर लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। हमारे साथ बने रहिए। Be happy in your life, always keep smiling. जय हिंद, वंदे मातरम।